पिछली रात पुरी धाम में एक ऐसा हादसा हुआ है जिसके कारण आज प्रत्येक jagannath भक्त के मुख पर एक ही बात है कि जगा रागी गोलानी यानी jagannath क्रोधित हो चुके हैं, क्योंकि पिछली रात विश्व प्रसिद्ध chandan yatra के दौरान जब महाप्रभु jagannath नरेंद्र सरोवर के जल में हजारों भक्तों के बीच नौका विहार कर रहे थे, तब अचानक एक भयंकर विस्फोट हुआ जिसमें कुछ लोग मारे गए एवं अनेकों लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। इस घटना से ठीक दो दिन पूर्व ही ओडिशा का आकाश रक्त की तरह लाल हो गया था, बिल्कुल वैसे ही जैसा bhavishya malika में लिखा था, यानी चित्र स्पष्ट है। अब हमें अंतिम संहार लीला के लिए प्रस्तुत हो जाना चाहिए।
जय और पराजय का विचार छोड़ के कर्तव्य पर ध्यान दो, डर अपने आप दूर हो जाएगा।
क्या आपको गर्मी लगता है? यदि हाँ, तो महाप्रभु jagannath जी को भी गर्मी लगता है, यहाँ तक कि उनके शरीर से पसीना भी निकलता है। पद्म पुराण के उत्कल खंड में कहा गया है कि वैशाखस्य सीते पक्षे तृतीयक्षा संगिका तत्र मांगल्यपायद गंध लेपनाय रति शोभनम। इसमें महाप्रभु jagannath राजा इंद्रद्युम्न जी से कह रहे हैं कि हे इंद्रद्युम्न, वैशाख मास शुक्ल पक्ष के तृतीया तिथि पे मेरे पूरे शरीर पर चंदन का लेप लगा देना। उसी आदेश अनुसार प्रति वर्ष अक्षय तृतीया के दिन बयालीस दिनों तक चलने वाला ओडिशा का सबसे प्राचीन तथा सबसे लंबा त्योहार विश्व प्रसिद्ध कलयुग के भगवान jagannath जी का chandan yatra आरंभ होता है। इस त्योहार का पालन महाप्रभु jagannath जी को भीषण गर्मी से राहत देने के लिए किया जाता है, जिसमें जगत के नाथ अपने शरीर पर चंदन का लेप लगाकर पवित्र नरेंद्र सरोवर के जल में नौका विहार करते हैं, इस आस में कि इस प्रचंड गर्मी से उन्हें थोड़ा आराम मिल पाए। परंतु दो हज़ार चौबीस के chandan yatra के दौरान एक ऐसा घटना हुआ है जिसके कारण आज ओडिशा में हाहाकार मचा हुआ है। उनतीस मई दो हज़ार चौबीस की रात जब महाप्रभु jagannath अपने नौका पर विराजमान होकर नौका विहार कर रहे थे, तब अचानक हजारों की भीड़ में एक भयंकर विस्फोट हो गया और देखते ही देखते तीस से अधिक लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। अभी तक उनमें से तीन का मृत्यु हो चुका है, बाकी का हालत गंभीर बना हुआ है। ये दुर्घटना नरेंद्र सरोवर के परिसर में रखे पटाखे यानी फायर क्रैकर्स में किसी लापरवाही के कारण आग लगने से हुआ है। परंतु दुख की बात है कि जब घायलों को पुरी के सरकारी हॉस्पिटल में ले जाया गया, तब वहां पर डॉक्टर ही नहीं थे, जिसके कारण परिस्थिति और भी चिंताजनक बन गया।
पवित्र chandan yatra के इतिहास में आज तक ऐसा घटना कभी नहीं हुआ था, जिसके कारण हर किसी का यही कहना है कि अब jagannath क्रोधित हो चुके हैं। इसके पीछे कुछ ठोस कारण भी है, जैसे कि chandan yatra के नीति नियमों के साथ छेड़छाड़ करके अपने लाभ अनुसार सेवायत एवं प्रशासन के द्वारा पूजा तथा नौका विहार में विलंब करना, Jagannath जी को राजनीति में घसीटकर उनका अपमान करना, रत्न भंडार के मुद्दे पर भक्तों को अंधकार में रखना इत्यादि। अब कुछ लोग सोच रहे होंगे कि मैं एक एक्सीडेंट को जबरदस्ती अंधविश्वास से जोड़ रहा हूं। आपके जानकारी के लिए बता दूं कि इतिहास प्रमाण है, जब जब मनुष्यकृत गड़बड़ी के कारण धाम के नीति नियमों का उल्लंघन हुआ है, तब तब मनुष्य जाति को महाप्रभु Jagannath जी के क्रोध का सामना करना पड़ा है। और यदि ये केवल एक ही घटना होता तो हम इसे एक्सीडेंट कह सकते थे, परंतु इस घटना से ठीक दो दिन पूर्व यानी 27 मई 2024 के दिन संध्या काल के समय उड़ीसा के अनेकों अंचलों का आकाश कहीं पर रंगीन या कहीं पर सिंदूर की तरह लाल हो गया था। इसी को लेकर 600 वर्ष पूर्व bhavishya malika में संत गुरु अच्युतानंद जी ने कहा था कि जब आकाश लाल दिखाई देगा तब संसार में भयंकर संहार होगा। ये संयोग नहीं कि कारगिल युद्ध से पूर्व ओडिशा का आकाश लाल हो गया था। ये संयोग नहीं कि रशिया यूक्रेन युद्ध से पूर्व ओडिशा का आकाश लाल हो गया था। ये संयोग नहीं कि भारत में कोविड फैलने से पूर्व ओडिशा का आकाश लाल हो गया था। तो क्या 2024 में ओडिशा का आकाश इस प्रकार लाल होना एवं chandan yatra के दौरान इस प्रकार विस्फोट होना भारत तथा विश्व पर किसी बड़े संकट का सूचक है? उत्तर स्पष्ट है, हाँ। इन तीन महत्वपूर्ण भविष्यवाणियों को भूलिएगा मत। पहला भविष्यवाणी, मैंने 2023 में कहा था कि यदि आप Jagannath धाम का आकाश लाल रंग में बदलते हुए देखोगे तो समझ जाना कि एक और महामारी का समय निकट हो चुका है। और आज जिस प्रकार नए नए रोग तथा बीमारी पूरी दुनिया में फैलते जा रहे हैं, इसमें कोई संदेह नहीं कि अगला महामारी जल्द ही होने वाला है। इसके पीछे एक साइंटिफिक कारण भी है, जिसको कि हम ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं। वैज्ञानिकों के अनुसार आज ग्लोबल वार्मिंग इतिहास के सबसे खतरनाक स्तर पर पहुंच चुका है, जिसके कारण प्रकृति का तालमेल पूर्ण रूप से बिगड़ चुका है। और जब ऐसा होता है तो खतरनाक बैक्टीरिया एवं वायरस और अधिक शक्तिशाली बनकर मनुष्य तथा पशुओं को अपना शिकार बनाते हैं। दूसरी तरफ चाइना, यूएस एवं यूके अलग-अलग लैब्स के अंदर अत्यंत खतरनाक वायरसेस को और अधिक खतरनाक बनाने में लगे हुए हैं, ताकि युद्ध के स्थिति में उन्हें एक बायोलॉजिकल वेपन के रूप में प्रयोग किया जा सके।
दूसरा भविष्यवाणी जिसके विषय में मैं साल के आरंभ से ही कहता आ रहा हूं कि ये साल भयंकर प्राकृतिक आपदाओं का साल होने वाला है, जिसमें अनेकों प्राण जाएंगे, अनेकों अंचल नष्ट हो जाएंगे एवं विनाश का स्तर इतना अधिक होगा जैसे कि इतिहास में कभी नहीं हुआ था। इस साल सबसे अधिक संकट है भूकंप एवं बाढ़ से। वहीं एक सुनामी होने का संकेत भी मिल रहा है, जिस पर मेरा अध्ययन अभी भी जारी है। जल्द ही सटीक तथ्यों के साथ प्रकाशित करूंगा, यदि महाप्रभु Jagannath जी का आदेश मिला तो। तीसरा एवं सबसे चिंताजनक भविष्यवाणी, जून के मध्य भाग में या जून के बाद पृथ्वी पर भयंकर से अति भयंकर युद्ध होंगे। कौन किस पर हमला करेगा, कौन सा देश कब बर्बाद हो जाएगा, किसी को कुछ समझ नहीं आएगा, क्योंकि तब विश्व युद्ध का अंतिम चरण आरंभ हो जाएगा। वर्तमान रशिया यूक्रेन का युद्ध हो या इजराइल हमास का युद्ध, दोनों ही निर्णायक स्थिति में पहुंच चुके हैं। विनाश का स्तर कल्पना से भी बाहर जा चुका है। प्रत्येक दिन हजारों का प्राण जा रहा है एवं जल्द ही ये स्थिति और गंभीर होने वाला है। कुल मिलाकर कहूं तो महाप्रभु Jagannath जी का संकेत एवं 600 वर्ष पुराने bhavishya malika में लिखा उसका प्रमाण आज के कलिग्रासित मनुष्य समाज को समझाने का प्रयास कर रहे हैं कि हे मनुष्य, अब तेरा अंत तेरे सामने खड़ा है। तेरे पास अब दो उपाय हैं, या तो कली के पक्ष में रहकर इस अंत को स्वीकार कर, नहीं तो सत्य के पक्ष में रहकर इस अंत को अनुभव कर। क्या आप बता सकते हैं कि पुरी धाम के रथ यात्रा के लिए रथों का निर्माण कौन से पवित्र दिवस पे आरंभ होता है? जल्दी से उत्तर कमेंट कर दीजिए, क्योंकि सही उत्तर देने वालों में से एक का नाम मैं कल के अध्याय में प्रकाशित करूंगा। पिछले अध्याय में मैंने पूछा था कि 2024 में पवित्र रथ यात्रा कौन से तारीख पर होने वाला है। सही उत्तर है 7 जुलाई। विजेता है योगेश लालावत। हमारे परिवार से जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप भी इस परिवार का हिस्सा बने। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब एवं फॉलो करें ताकि सच हर घर तक पहुंच पाए। जय Jagannath, जय पंचसखा, जय हिंद।